Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Sapphire Foods की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर्स है। इनकम है 661.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 571.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 552 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों की इनकम में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 628.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 559.5 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 516.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस इंक्रीज, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट्स में गिरावट आई है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 33.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12.2 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 35.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है क्योंकि कंपनी के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया था। लेकिन गाइस नेट प्रॉफिट में बहुत बड़ी गिरावट आई और उसका रीज़न है गाइस कंपनी का डेफर टैक्स, जो कि अराउंड 124 करोड़ का गेन हुआ था। लेकिन इस बार वैसा कुछ नहीं हुआ है, लगभग चार्ज लगा है, जिसके कारण यहाँ पे प्रॉफिट निकल के आया 24.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 135.4 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 38.1 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। मतलब गाइस कंपनी का सिर्फ डेफर टैक्स में चार्ज लगने के कारण ही कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा गिरावट आ चुकी है। जिसके बाद यहाँ पे ईपीएस है 3.88 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया कंसोलिडेटेड बेसिस पर बहुत ही वीक रिजल्ट देखने को मिला है, क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट लगातार गिरावट आ रही है। अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो मिलियंस में नंबर्स है। इनकम है 569 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 496.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 479 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 535 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 486 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 444.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस तो इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट्स में गिरावट आई है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट 33.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10.6 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 34 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो तेजी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। बट नेट प्रॉफिट में गिरावट आई क्योंकि डेफर टैक्स ही ऐड किया गया 125 करोड़ का। जिसके बाद यहाँ पे नेट प्रॉफिट है 25.3 करोड़, पिछले क्वार्टर में 135.9 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 34 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में गिरावट देखने को मिल रही है। ईपीएस 3.94 रुपीज़ का है, quarter on quarter year on year दोनों में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है ना, बहुत ही वीक रिजल्ट कंपनी पेश किया है, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं कर पाई क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट लगातार फॉल देखने को मिल रही है। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहाँ पे गाइस देखिए, सब कंपनी जो सेगमेंट रेवेन्यू जनरेट कर रही है, ये ऑपरेटिंग सेगमेंट से ही रेवेन्यू जनरेट कंपनी कर रही है। और तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.